सबसे पहले आपको दी कि दरअसल रिलायंस ओएनजीसी समेत जो बाकी रिफाइनिंग कंपनियाँ हैं उस पर सरकार थोड़ा सा विंडफॉल टैक्स लगाने की बात कर रही है। आ, सरकार की तरफ से एक सफाई भी आई है, लेकिन क्या पहले आया और इतनी गिरावट इन स्टॉक्स में क्यों देखने को मिली है, बड़ा नेगेटिव क्यों है, इस पर नीरज हमारे साथ हैं और हमारे economic policy editor Laxman Roy भी। नीरज जी, एक नी जर्क रिएक्शन देखने को मिला जब वो खबर आई कि देखिए रिफाइनर्स जो विंडफॉल कर रहे हैं उस पर टैक्स लगेगा। अब ये टैक्स कैसे लगेगा और क्या ये प्राइमरीली डीजल के एक्सपोर्ट पर ज्यादा फोकस है सरकार का, क्योंकि उसी की किल्लत की बात हम बार बार अखबारों में पढ़ रहे हैं, ऑन ग्राउंड देख भी रहे हैं।
डीजल और पेट्रोल दोनों के एक्सपोर्ट पर और जो लोग इसका एक्सपोर्ट कर रहे हैं उस पर लगाया गया। एक बात यहाँ पे और समझ लेना चाहिए, क्लैरिफिकेशन ही समझिए इसको, कि जो आप एक्सपोर्ट करते हैं उसका 50 परसेंट कम से कम आपको डोमेस्टिक मार्केट पे देना पड़ेगा, सप्लाई करनी पड़ेगी।
हम्म।
तो ये एक और कंडीशन उसी रूल में लगी हुई है कि जब आप एक्सपोर्ट कर रहे हैं तो जो बिलिंग है आपकी शिपिंग का जो बिल है उसका 50 परसेंट आपको डोमेस्टिक मार्केट में देना पड़ेगा पेट्रोल का, और 30 परसेंट डीजल का।
ओके।
तो ये एक और तरीका है कि जो किल्लत है उसको रुकना है कि आप सारा एक्सपोर्ट मत करें, भले ही आप 100 परसेंट एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट हो या कोई एक्सपोर्ट यूनिट है तब भी आपको इंडिया में देना पड़ेगा। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कई सारे रिफाइनर्स को इसकी वजह से तकलीफ आ सकती है।
हम्म।
तो सरकार ने का इरादा ये था कि क्योंकि विंडफॉल गेन इनको हो रहा है, इंटरनेशनल प्राइस पाँच डॉलर पर गैलन जा रही है यूएस में, तो उसका फ़ायदा एक्सपोर्टर्स को हो रहा था, तो इसलिए सरकार ने विंडफॉल गेन टैक्स लगा दिया कि आप टैक्स भी दीजिए प्लस डोमेस्टिक सप्लाई भी मेंटेन रहे, जिसकी खबरें बीच बीच आती थी, इसलिए वो 50 परसेंट और 30 परसेंट का रूल पेट्रोल और डीजल लगा दिया।
हम्म। हम्म।
तो ये तो रिफाइनर के लिए खबर थी।
हम्म।
दूसरी उन्होंने क्या किया, जो ऑयल प्रोड्यूसर्स हैं आ, उनको भी विंडफॉल गेन हो रहा है, क्योंकि ऑयल की कीमतें बहुत ऊपर जा रही हैं तो उनको गेन हो रहा है।
जी।
तो सरकार ने कहा कि इसके ऊपर भी हम टैक्स लगाएंगे तेईस हज़ार दो सौ पचास रुपये पर टन के हिसाब से। लेकिन उसमें एक कैच है, वो कैच शुगर कोटिंग है दरअसल, कि जो लास्ट ईयर से की जो आपकी अगर मान लीजिए दो मिलियन की है, बीस मिलियन की, उससे एक्सेस कैपेसिटी में जब आप करेंगे तो हम उस पर नहीं लगाएंगे, लेकिन पिछले साल की जो कैपेसिटी आपकी थी उसके आधार पर करंट ईयर में लगेगा।
हम्म।
अब एडिशनल कैपेसिटी कितनी आपने बढ़ा ली होगी, अप्रैल से अब तक कितना आपने थ्रूपुट बढ़ा, तो उससे बहुत फर्क नहीं पड़ेगा।
कितना थ्रूपुट बढ़ा है, वही सवाल है। हाँ।
तो ये भी एक ओ एन जी सी जैसे प्लेयर्स के लिए बड़ा झटका हो सकता है, क्योंकि इनके ऊपर टैक्स लगेगा।
अच्छा, ये मुझे बताइए, जो परसों कैबिनेट में डिसाइड किया गया कि इन कंपनियों को प्रोडक्शन बढ़ावा देने के लिए, इंसेंटिवाइज करने के लिए सरकार ने कुछ मेजर्स लिए थे, आ, तो ये क्या एक हाथ से देना और दूसरे हाथ से लेने वाली बात हुई है ना?
हम्म हम्म बिल्कुल, हाँ,
क्योंकि प्रोडक्शन तो अब बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा पता नहीं, जो हमारा पहले एग्जिस्टिंग प्रोडक्शन था उस पर तो हमें विंडफॉल टैक्स देना ही पड़ेगा।
हम्म उस पर देना पड़ेगा। एक स्टॉक हम लोग भूल रहे हैं, वेदांता को भी बहुत तगड़ा असर पड़ेगा, क्योंकि केन एनर्जी का अच्छा खासा प्रोडक्शन है, तो उनको भी विंडफॉल गेन्स में आना पड़ेगा।
हम्म। जी हाँ।
देखिए, सरकार ने जो किया ना कि हम जितना भी ऑयल आप यहाँ लेते हो उसकी प्राइसिंग हम आपको फ्री कर देते हैं इंडिया के अंदर जो है। तो कोटा सिस्टम था वो कम कर दिया आपने, या इनको देना उनको देना है, उससे उतना ज़्यादा असर नहीं पड़ेगा इसलिए क्योंकि आपके आपके जो ऑयल है वो उसकी प्राइसिंग आपको अभी भी डोमेस्टिकली आप कर रहे हैं तो उससे इतना गेन नहीं था। जो इन लोगों की एक डिमांड चली थी, जो वेदांता ने बाकायदा ऑफिशियली कह रखा है कि हम, हमको एक्सपोर्ट अलाउ कर दीजिए, तो जब आप एक्सपोर्ट अलाउ करेंगे तो आप करेंगे तो नहीं, चूंकि आपकी घरेलू डिमांड इतनी ज़्यादा कि यहीं कंज्यूम हो जाएगा, लेकिन उससे प्राइसिंग आप इंटरनेशनली करेंगे, आप बिड करेंगे कि बाहर का कोई आदमी इतने में खरीदना चाहता है आप लीजिए, लेकिन वो सरकार ने किया नहीं, शायद वो एनर्जी सिक्योरिटी के लिहाज से या बहुत ज़्यादा कीमतें बढ़ने के लिहाज से ठीक नहीं थी।
हम्म। हम्म।
लेकिन आपका ये बिल्कुल कहना सही कि आपने उस हाथ से दिया और इस हाथ से ले लिया।
हम्म।
एडिशनल कैपेसिटी किसी के पास इतनी अभी आई नहीं अप्रैल से कि उस पर उसको बच जाए तो बहुत होगा।
क्या इनका प्लान है कैपेसिटी बढ़ाने का इस समय?
है। ओएनजीसी ने अभी रिसेंटली उनतालीस हज़ार करोड़ का एक कैपेक्स अनाउंस किया, लेकिन आ, क्या होता है, बहुत टाइम लगता है, पाँच पाँच छः छः साल लगते हैं।
कब तक आएगा वो? उसमें तो टाइम लगेगा, है ना? हम्म।
बॉम्बे हाई को कुछ रैंप अप नहीं कर पाए। ओएनजीसी की एक बहुत क्रिटिसिज्म होती है कि उन्होंने 20-30 सालों में कुछ नहीं किया अपनी अपनी चीज़ को रैंप अप करने के लिए, जबकि बॉम्बे हाई बहुत अच्छी फील्ड है इनकी। तो ये नया निकल के आ जाएगा ऑयल, उसमें हम टैक्स नहीं लेंगे, ये एक बहुत ही मतलब लॉन्ग लॉन्ग बहुत दूर की कहानी, कभी होगा तो दिखा जाएगा, इससे बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ेगा।
और, और तब तक क्या जरूरत होगी वो कैपेसिटी एक्सपैंड करने की?
हाँ, एक्चुअली तब तक क्या ये ये क्वेश्चन आपने किया ना, ये एक अलग डिबेट है कि आप इतने ईएसजी कंप्लायंस में आ रहे हैं कि आपको फॉसिल फ्यूल से दूर हटना है, तो 10 साल 20 साल आगे कौन सी कैपेसिटी आएगी, उससे क्या फर्क पड़ेगा।
हाँ। लक्ष्मण रॉय भी हमारे साथ है। लक्ष्मण, आपने इनफैक्ट इस खबर को सबसे पहले ब्रेक किया था, उसके बाद रिएक्शन भी हमने स्क्रीन पर देखा, लेकिन सरकार की तरफ से थोड़ी सी क्लैरिफिकेशन आई है। क्लैरिफिकेशन क्या आई है? I am sure सरकार ने ये एंटिसिपेट नहीं किया था कि मार्केट इतना तोड़ देगा इन काउंटर्स को।
देखिए, अभी अभी कुछ मिनटों पहले सरकार की तरफ से औपचारिक प्रेस रिलीज जारी की गई है। उसमें जो महत्वपूर्ण बात समझाई गई वो बता दूं, वो ये है कि जो तेईस हजार दो सौ पचास रुपए पर टन की जो का जो सेस लगाया गया है एडिशनल एक्साइज ड्यूटी करके, इसके पीछे वजह यह है कि अंतर्राष्ट्रीय बाजार में, बाजार में कच्चे तेल की कीमतें बढ़ गई। घरेलू उत्पादन करने वाली कंपनियां अंतर्राष्ट्रीय बाजार की कच्चे तेल की कीमतों के हिसाब से घरेलू बाजार में कच्चा तेल बेचती थी। इस वजह से पहले के मुकाबले उनको ज्यादा विंडफॉल गेन हो रहा था। इस विंडफॉल गेन को कैप्चर करने के लिए सरकार ने उसमें से कुछ हिस्सा मांग लिया है और कहा कि आप तेईस हजार दो सौ पचास रुपए पर टन हमको दिया करिए। लेकिन उसमें कैच है। कैच ये है कि अगर आप दो मिलियन बैरल से कम का उत्पादन करते हैं तो हम आपसे विंडफॉल गेन पर कोई सेस नहीं लेंगे, कोई टैक्स नहीं वसूलेंगे। आ, उससे ज्यादा करते हैं तब वसूलेंगे, उससे ज्यादा करते हैं तब भी वसूलेंगे उस सूरत में कि आप चालू कारोबारी साल यानी एक जुलाई से आगे जो भी प्रोडक्शन करेंगे वो पिछले साल के प्रोडक्शन से जितना ज्यादा होगा उस पर हम नहीं लेंगे, पिछले साल वाले के बराबर कर लेंगे। मान लिया जाए आपने एक लाख सौ मिलियन बैरल आपने किया यहाँ पे या फिर सौ बिलियन बैरल किया तो पिछले साल किया था तो उस पर इस साल आपने 125 किया तो हम 25 पर नहीं लेंगे, हम 100 पर ही लेंगे, लेकिन पिछले साल वाले पर नहीं लेंगे, रेट्रोस्पेक्टिव नहीं लेंगे। तो सरकार की तरफ से जो प्रेस रिलीज आई है उसमें साफ कर दिया गया है कि कच्चे तेल के उत्पादन को बढ़ाने के लिए, घरेलू उत्पादन को बढ़ाने के लिए और एक्सपोर्ट पैरिटी प्राइस के लिए ये सरकार ने ये यहाँ पे फैसला लिया है लगाने का। दूसरी महत्वपूर्ण बात यहां पर यह की गई है कि सरकार ने यह भी साफ किया अपने रिलीज में कि इससे किसी भी तरह के कंज्यूमर पर कोई असर नहीं पड़ने वाला है, यह सरकार ने साफ कर दिया है। और इसके अलावा जो एक्सपोर्ट करेंगे, एक्सपोर्ट में कंडीशन जोड़ दिया है कि आप एक्सपोर्ट करेंगे तो आप पहले ही बताएंगे कि हम कितना एक्सपोर्ट करने वाले हैं, कम से कम 50% जो है एक्सपोर्ट क्वांटिटी का आपको डीजीएफटी को बताना पड़ेगा। तो मुझे लगता है कोशिश यह है कि एक्सपोर्ट को थोड़ा सा कर्व किया जाए, क्योंकि पिछले दिनों जो खबर आ रही थी कि पेट्रोल पंप पे डीजल पेट्रोल की किल्लत जैसे हालात हो गए हैं, कंपनियां एक्सपोर्ट पर ज्यादा फोकस कर रही हैं क्योंकि वहां पर उनको बेहतर मुनाफा लग रहा है। और तो मुझे लगता है इन सबको देखते हुए सरकार ने कदम उठाया है जो एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाने का फैसला लिया है। ये एक्सपोर्ट ड्यूटी लगाई गई है। फिर से दर्शकों को बता दिया जाए कि पेट्रोल पर छह लीटर, डीजल पे छह लीटर, डीजल पे तेरह रुपए जो है सो लीटर डीजल पे ड्यूटी लगाई गई है। तो ये सरकार की पूरी कवायद है।
अच्छा, इसमें ये जो आपने कहा कि ऑफ कोर्स आप प्रोडक्शन बढ़ाने पर फोकस कर रहे हैं, अज्यूमिंग एक रिफाइनरी ने प्रोडक्शन बढ़ा दिया लेकिन उसे एक्सपोर्ट नहीं किया, तो कुछ राहत नहीं मिलेगी क्या? वो तो हम इंडियन मार्केट में बेच रहे हैं।
नहीं नहीं, रिफाइनर्स के लिए तो ये है कि जितना प्रोडक्शन बढ़ाएंगे उसका देना पड़ेगा फिफ्टी परसेंट आपको।
इस, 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 इसमें बेसिकली
हाँ बोलिए लक्ष्मण।
हालांकि ये सवाल मैंने पूछा भी था कि आखिर आप एक्सपोर्ट को एक तरह से रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, एक्सपोर्ट की इजाजत नहीं दे रहे हैं।
हाँ।
पिछले दिनों जो मार्केटिंग फ्रीडम के डिसीजन कैबिनेट ने लिया था तो उसमें एक शर्त थी कि एक्सपोर्ट आपको अभी हम नहीं छोड़ने वाले हैं, एक्सपोर्ट की इजाजत हम नहीं देंगे। तो उस पर जब यह सवाल मैंने सरकार से पूछा था तो उस वक्त उन्होंने कहा था कि दरअसल भारतीय कंपनियों को क्रूड ऑयल एक्सपोर्ट करने की जरूरत क्यों है जब हम 80% खुद ही इंपोर्ट करते हैं और इंपोर्ट पर हम डिपेंडेंट है, तो घरेलू बाजार में बेचे, एक्सपोर्ट को क्यों बेचेंगे? और घरेलू बाजार में बेचने के लिए हम इंटरनेशनल पैरिटी प्राइस पर आपको बेचने की छूट दे रहे हैं। ऐसा तो नहीं आपको कंसेशनल रेट पे कह रहे थे बेचने के लिए, कंसेशनल रेट पे कह रहे थे बेचने के लिए तो सर हमने हटा दी कैबिनेट डिसीजन में। तो अब जो है सरकार ऐसा कहती है कि कैबिनेट ने जो फैसला लिया था मार्केटिंग फ्रीडम का, उसके सप्लीमेंट के तौर पर, उसके पूरक फैसले के तौर पर इसको देखा जाए ताकि ज्यादा कंपनियां और प्रोडक्शन बढ़ाएंगी तो ज्यादा उनको प्रेरित किया जाएगा, उस पर टैक्स नहीं लगेगा। लेकिन जाहिर तौर पर तत्कालिक नुकसान तो होगा, जैसा नीरज जी कह रहे थे कि प्रोडक्शन बढ़ाना ओवरनाइट कोई तरीका होता नहीं है प्रोडक्शन।